नमस्कार दोस्तों, मैं Dr. Pranjali आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। दोस्तों आज हम बात करेंगे irregular periods के बारे में। दोस्तों irregular periods आजकल बहुत ही ज़्यादा कॉमन हो गया है और आजकल छोटे बच्चे, इवन जो 13-14 साल की बच्चियाँ जिनको जस्ट पीरियड शुरू ही हुआ है, उनकी शुरुआत से ही पीरियड बहुत ज़्यादा इरेगुलर रहते हैं। एक एक दो दो महीने स्किप कर जा रहे हैं या फिर आते भी हैं तो बहुत ही कम मात्रा में आते हैं और एक से दो दिन में ही ख़त्म हो जाते हैं। तो आज मैं आपको दोस्तों बताऊँगी पीरियड्स की एक बहुत ही अच्छा कॉम्बिनेशन जिसको यूज़ करके आप अपने मेंसेस इरेगुलरिटी को बहुत हद तक ठीक कर सकते हैं। साथ ही अगर आपको बहुत ही कम मात्रा में पीरियड्स आता है, बहुत स्केंटी मेंसेस आता है, तो उसको भी आप ठीक करने में बहुत ही ज़्यादा मददगार रहेगा। तो ये वीडियो दोस्तों आपके लिए बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव है, आप इसको अंत तक ज़रूर देखें और मेरे साथ बने रहें दोस्तों। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों ड्रॉप जानने से पहले या mother tincture combination जानने से पहले हम पहले ये जानते हैं कि आखिर क्यों होता है ये इरेगुलरिटी, क्यों हमें पीरियड्स एक एक दो दो महीने स्किप हो जाते हैं और आते भी हैं तो बहुत कम मात्रा में आते हैं। दोस्तों उसके पीछे के कुछ कारण होते हैं। अगर आपके शरीर में कुछ हार्मोनल इम्बैलेंसिंग चल रही है, स्पेशली जो आपके फीमेल हार्मोन्स हैं उनमें फ्लक्चुएशन आ रहा है, जो प्रोजेस्ट्रॉन है, फॉलिकुलर स्टिमुलेटिंग हार्मोन है या ल्यूटिनाइजिंग हार्मोन है, प्रोलैक्टिन है, इनमें अगर आपको फ्लक्चुएशन देखने को मिल रहा है तो वो आपके मेंसेस में ज़रूर देखने को मिलेगा। आपके पीरियड्स बहुत इरेगुलर होने लगेंगे और आएंगे भी तो बहुत ही कम मात्रा में। दूसरा केस होता है जो पीसीओडी केस है दोस्तों, ये आज मो-, आजकल मोस्ट कॉमन इशू हो गया है। टीनेज बच्चों में इवन मैंने देखा है बहुत ज़्यादा सफ़र दिख रहे हैं पीसीओडी से बच्चे। साथ ही अगर आप बहुत ज़्यादा एनीमिक हैं, शरीर में खून की कमी है, तो उससे भी आपका मासिक, अ, स्किप होने लग जाता है और आपको जो डिस-, अ, फ्लो आता है that is also very less, बहुत ही कम मात्रा में आता है। साथ ही अगर आप बहुत ओबेस्ड हैं तो उस केस में भी आपके हार्मोन फ्लक्चुएट करेंगे और आपका मेंसेस इस तरह से, अ, स्किप होना शुरू हो जाएगा। और ओबेसिटी एक बहुत बड़ा कारण होता है दोस्तों, अ, ओवुलेशन के लिए। अगर आप बहुत ज़्यादा ओबेस्ड हैं तो आपका ओवुलेशन बहुत प्रॉपर नहीं होगा और ओवुलेशन अगर आपका प्रॉपर नहीं हो रहा है, जो एग है वो मैच्योर प्रॉपरली नहीं हो रहा है, तो ये चीज़ आपके मेंसेस में ज़रूर देखने को मिलेगी। साथ ही दोस्तों अगर आप बहुत हेक्टिक शेड्यूल में रहते हैं, ओवर स्ट्रेस्ड रहते हैं, स्लीप प्रॉपर नहीं लेते हैं, पानी का इंटेक अच्छा नहीं रखते हैं, तो भी ये सारी चीज़ें आपके मेंसेस को डिस्टर्ब करने के लिए एक बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती हैं। तो कोशिश करें अगर आप इन सब चीज़ों से सफ़रर हैं, लाइफ लाइफस्टाइल डिसऑर्डर से सफ़रर हैं कि नींद अच्छी नहीं लेते, ओवर स्ट्रेस्ड रहते हैं, तो पहले तो इन चीज़ों से अपने आप को थोड़ा सा सेटल डाउन करने की कोशिश करें और अगर सर्टन जो मैंने कॉज बताए हैं वो हैं तो आप उन पर भी ज़रूर फोकस करें।
अब बात कर लेते हैं कि ऐसी कौन सी मेडिसिन है होम्योपैथी की जिसका आप प्रयोग करके अपनी इर्रेगुलर पीरियड और लो फ्लो को बहुत ही अच्छे हद तक ठीक कर सकते हैं। दोस्तों, जो इर्रेगुलरिटी के साथ साथ इवन ये medicines आपको पीसीओडी पे भी काम करेंगी, आपके हार्मोन्स को भी अच्छा रखने में मदद करेंगी और साथ में आपके पीरियड को समय पे लाने में भी मदद करेंगी और आपको पेन कम रखने में भी बहुत मदद करेंगी। बहुत सारी महिलाओं में ये चीज़ एक बहुत कॉमन देखने को मिलती है कि अगर उनको स्कैंटी फ्लो हो रहा है, मतलब कम मात्रा में फ्लो आ रहा है, तो उनमें पेन ज़्यादा देखने को मिलता है, उनमें एब्डोमिनल क्रैम्प ज़्यादा आते हैं। तो ये दवाएँ आपके एब्डोमिनल क्रैम्प को भी सही रखने में और आपके फ्लो को भी अच्छा रखने में मददगार रहेंगी। बात करते हैं Medicines के बारे में दोस्तों। तीन mother tincture combination आपको प्रयोग करना है। एक है जे एंड अशोका, दूसरी है abroma augusta, तीसरी है pulsatilla. जो अशोका आप सभी जानते हैं, फीमेल की हर कंप्लेन पे अशोका बहुत ही अच्छा काम करती है। ये फ्लो को मेंटेन करने, आपके यूट्रस को हेल्दी रखने, हार्मोन्स को बैलेंस करने में और आपकी अनियमितता को ठीक रखने में, मीन्स इर्रेगुलरिटी को ठीक रखने में बहुत ज़्यादा मददगार है। abroma augusta दोस्तों आपके हार्मोन्स को सेटल रखने में बहुत मदद करती है। इवन ये बहुत अच्छा काम करती है because of hormonal imbalancing. बहुत सारी पीसीओडी स्पेशली फीमेल्स में देखा गया है, उनका शुगर लेवल फ्लैक्चुएट करने लगता है, उनमें इंसुलिन रेजिस्टेंस डेवलप होने लगता है, ये उसको भी सेटल करने में बहुत ज़्यादा मददगार होती है। थर्ड मेडिसिन है दोस्तों pulsatilla, बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल मेडिसिन स्कैंटी मेंसेस यानी कि कम फ्लो के लिए होती है और पीरियड्स इर्रेगुलरिटी भी बहुत अच्छी काम करती है। या तो बहुत कम होता है या बहुत ज़्यादा होता है फ्लो, उन दोनों ही केसेस में ये मेडिसिन बहुत ही ज़्यादा लाभप्रद है। तो इन तीनों को आपको 30 एम एल की बॉटल लेके आनी है, किसी भी होम्योपैथिक शॉप से ख़रीद के लाएँ और एक बड़ी 100 एम एल की बॉटल लेके आएँ, इन तीनों को उसमें मिक्स करिए और लगभग थर्टी थर्टी एम एल की भरेंगे और तो 100 एम एल में 10 एम एल आपका स्पेस छूट जाएगा, उसको वैसे ही छोड़ दें ताकि दवाएँ अच्छे से मिक्स होके मिल सके, अच्छे से उनको मिक्स करें और आप उसकी 20 बूंद एक चौथाई कप पानी में रेगुलरली आपको लेना है, कम से कम 2 से 3 महीने तक। उसके बाद जाके ही आपका पीरियड धीरे-धीरे करके वो सही होना शुरू होगा दोस्तों, क्योंकि ये दोस्तों बहुत ही हर्बल और सेफ मेडिकेशन है, इनमें कोई केमिकली जो बर्थ कंट्रोल पिल्स या हार्मोनल पिल्स नहीं चलाई जाती, तो धीरे-धीरे करके ये आपको नियमित करना शुरू करेंगे और एक बार आपका पीरियड नियमित हो गया तो ये इसको हमेशा वैसे ही बनाए रखेंगी, इसको रिवर्स नहीं जाने देंगी दोस्तों। तो इसकी 20 बूंद एक चौथाई कप पानी में आपको दिन में 3 बार लेनी है। बहुत सारी महिलाओं का ये क्वेश्चन होता है, क्या हम इस दवा को पीरियड्स के दौरान भी ले सकते हैं? बिल्कुल ले सकते हैं, पीरियड्स के दौरान भी लेना है, पीरियड्स बंद होने के बाद भी लेना है। पूरे ही 30 दिन आपको इस दवा का सेवन करना है और आप देखें कि जिस आपके अगले पीरियड में आपको कितना बेनिफिट हुआ, आपको पीरियड टाइम पे आया कि नहीं आया, फ्लो में कितना इंप्रूवमेंट हुआ, ये सारी चीज़ें आपको धीरे-धीरे खुद ही समझ में आने लग जाएंगी। इसके साथ-साथ एक आप बायो कॉम्बिनेशन नंबर 15 लेकर आएँ जो स्पेसिफिकली इर्रेगुलर पीरियड्स के लिए बनाई गई है, उसकी 4-4 टैबलेट दिन में 3 बार खाएं और इस mother tincture combination को आप लें।
मोस्टली जितनी अगर हार्मोन इम्बैलेंसिंग से या फिर थोड़ा सा जो एकदम शुरू के बच्चे होते हैं, मिनार्की के बाद के बच्चों का जो पीरियड है, इन दो कॉम्बिनेशन और टैबलेट से ही उनके पीरियड्स रेगुलर होने में बहुत ज़्यादा हेल्प रहेंगे। आपको कोई भी हार्मोनल मेडिकेशंस के ऊपर जाने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। साथ ही साथ आप वॉक ज़रूर करें, पानी का सेवन अच्छी मात्रा में करें, एक्सरसाइज रेगुलर बेसिस पे करें ताकि जो आपका हार्मोन्स है वो ईजिली सेटल डाउन हो और आपकी इरेगुलरिटी धीरे धीरे ख़त्म होनी शुरू हो जाए दोस्तों। तो आशा करती हूँ दोस्तों आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो पसंद आना है तो उसको लाइक ज़रूर करें, शेयर करें दोस्तों घर के हर फीमेल मेंबर्स के साथ, ताकि उनको अगर वो इस प्रॉब्लम से सफ़र हैं तो वो इससे निजात पा सकें और ठीक कर सकें अपने आप को। और अभी तक अगर आपने मेरे चैनल को नहीं सब्सक्राइब किया है, चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करें दोस्तों। मिलती हूँ इसी तरह के इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ के साथ, तब तक के लिए thank you so much, stay safe and healthy.